So hello everyone friends, how are you? Hopeful hopefully all are fine, सब ठीक ठाक होंगे और abhimanu IAS के साथ आपकी CSAT की बहुत अच्छी तैयारी चल रही होगी। मैंने एक स्ट्रक्चर तैयार किया था आप लोगों के लिए, शायद अगर किसी ने नोटिस भी किया होगा, <laughs> हमने प्लेलिस्ट में जाके देखिएगा सब है। मैंने 2015 से ना पेपर की डिस्कशन स्टार्ट की थी, दो 2016 पे भी आई, फिर हमने 2017 का पेपर डिस्कस किया, फिर 2018 का, फिर 2019 का, फिर 2020 का, फिर 2021 का, फिर हमने 22 का पेपर डिस्कस किया <coughs> और 2023 का भी। ये बेसिकली क्या है, ये मेरे पास क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी क्वांट मैंने डिस्कशन किया है, ठीक है। मैंने 15 से लेके क्यों 15 ही क्यों चूज किया, <coughs> क्योंकि 19 के बाद तो आपका ट्रेंड ही चेंज होने लग गया था, अगर आपने देखा हो, जो 23 में साफ साफ हमें नजर भी आया। बेसिकली 23 का पेपर ज्यादा मुश्किल नहीं था। हुआ क्या, 18 19 20 21 18 15 की जितने मैक्सिमम क्वेश्चन थे ना इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, सब 2023 में डाल दिए यूपीएससी ने और कहा चलो भाई जिसने प्रीवियस ईयर किया है वही आइए आगे, वरना जाइए। तो आपके साथ भी धोखा हुआ, धोखा नहीं हुआ था वो, वो आपने खुद अपने आप को धोखा दिया था। रीजन क्या था, प्रीवियस ईयर पेपर नहीं करोगे तो यही होगा। अभी भी मौका है, प्लेलिस्ट में जाओ और सारे के सारे सोल्यूशन देख लो, एक से एक बेहतरीन सोल्यूशन दिया हुआ है, ठीक है। फिर हमने स्टार्ट की रीजनिंग, कि अगर हमने एप्टीट्यूड को साथ रखा तो रीजनिंग को क्यों ना रखें। फिर हमने क्या किया, फिर हमने डीआई चलाई, ठीक है। तो ऑलमोस्ट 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 आपका बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे ऑलमोस्ट कवर अप हो चुका है, क्लियर। तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए, ठीक है। चलो बार ग्राफ करना, बट उसके पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आपको देना चाहूंगा मैं। <coughs> वो क्या है, वो है मेरे पास न्यू बैच की डिटेल्स, कि मेरे पास जो न्यू बैच है उसकी डिटेल्स क्या है, किस तरीके से हम उसको चला रहे हैं, आपको क्या-क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड हो रही हैं उसमें, और किन-किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या है, <coughs> इसकी टाइमिंग्स क्या है मेरी, तीन पी एम से साढ़े चार, ठीक है। ऑलमोस्ट डेढ़ से दो घंटे का सेशन आप, दो घंटे क्यों का चलेगा पाँच बजे तक। ये तीस मिनट क्या होगा मुझे बताओ, ये तीस मिनट क्या होगा भाई। देखो <coughs> सबसे पहली बात, फोर डेज अ वीक ये बैच रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद क्या टोटल लेक्चर कितने रहेंगे आपके पास, एक सौ अस्सी प्लस, वन एट्टी प्लस लेक्चर्स यहाँ पे रहने वाले हैं, ठीक है। अब वन एट्टी को मैंने क्या तोड़ा है, ए और बी सेक्शन में तोड़ा इसको मैंने।
टोटल लेक्चर 180 है, यहाँ पे कितने 90 और यहाँ कितने 90 प्लस लेक्चर्स हैं, 90 और 90 प्लस। देखो भाई ये 90 प्लस का तो जो गेम है ना वो यहाँ पे देखो, इन तीन में यहाँ पे क्या मिल रहा है आपको, 15 प्रीवियस ईयर लेक्चर मिल रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने मिल रहे हैं, 50 प्लस। लाइव मेंटरशिप सेशन कितने मिल रहे हैं, 30 प्लस। तो ये जो पार्ट बी है यहाँ कवर हो रहा है। What about part A? Part A का क्या, एक्चुअली ये आपके पास क्या है, <coughs> जीरो टू हीरो बैच है आपके पास। जीरो टू हीरो बैच का मतलब क्या है, क्या मतलब है जीरो टू हीरो बैच का, कि आपके पास यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो कहीं पे नहीं, मतलब कुछ नहीं आता रीजनिंग का, क्वांट का, इंग्लिश का, मेरे पास आइए, मैं जीरो से शुरू करवा के हीरो बनाऊंगा आप लोगों को एकदम, ठीक है। अब ये 90 जो लेक्चर हैं ये कैसे हैं, इसमें 50 क्वांट के लेक्चर हैं, 25 लॉजिकल के हैं और 15 इंग्लिश के। और ये क्या मिलेगा आपको, ये लाइव क्लासेस मिल रही हैं आपको हमारे पोर्टल पे, ठीक है। These are live classes on our portal, clear. Next देखिए, नेक्स्ट मेरे पास क्या है, <coughs> आपको किस तरीके से बताया जाएगा क्लासेस का। सबसे पहले क्या होगा, ये आपके पास आपको वीकली शेड्यूल मिलेगा, <coughs> वीकली शेड्यूल मिलेगा, ठीक है जी। आपको क्या मिलने वाला है इसका, वीकली शेड्यूल मिलने वाला है। आपको पोर्टल पे लेक्चर शो होएगा, आपको पोर्टल पे लेक्चर शो होगा, ठीक है। अगर वो लेक्चर शो होगा तो उस लेक्चर को कैसे बनाया जाएगा, कहने का मतलब क्या है, उस लेक्चर के साथ भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें मिल रही हैं। वो क्या है, सबसे पहले क्या मिलेगा, लेक्चर की पीडीएफ, लेक्चर की पीडीएफ मिलेगी। नंबर 2 पे क्या मिलेगा, रिसोर्सेज। नंबर 3 पे क्या मिलेगा आपको, प्रैक्टिस शीट, ठीक है जी। लेक्चर की पीडीएफ मिल रही है। नंबर 2 पे क्या मिल रहा है, रिसोर्सेज। नंबर 3 पे क्या मिल रहा है, प्रैक्टिस शीट। ये तीन चीजें आपको इसके साथ मिल रही हैं, ठीक है। अब ये तीन चीजें क्या है, जरा डेप्थ में समझ लें इनको। देखो सबसे पहले क्या है, लेक्चर पीडीएफ। लेक्चर पीडीएफ वो पीडीएफ होगी जो क्वेश्चन मैंने लेक्चर में करवाने हैं और वो ऑलरेडी प्री अपलोडेड होंगे किस पे, हमारे पोर्टल पे, यानी वहाँ लेक्चर जो शो हो रहा होगा live lecture, actually online offline batch है, मैं बता दूं आपको, ये एक्चुअली आपका ऑनलाइन प्लस, ये आपका ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है। मतलब आप मोहाली हेड सेंटर में आप लगा सकते हैं क्लासेस यहाँ पे आके ऑफलाइन, या घर बैठे भी इसको ऑनलाइन आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज समझो, सबसे पहले क्या लेक्चर की पीडीएफ आ गई, मतलब लेक्चर पीडीएफ वो पार्ट होगा जिसमें हम लेक्चर में बताएंगे भी क्या क्या करवाना, वो सारा इसके अंदर होगा, कोई क्वेश्चन होगा, शॉर्ट क्वेश्चन। सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी चैप्टर का रिसोर्स। रिसोर्सेज में क्या आएगा, रिसोर्सेज में चैप्टर का वो पार्ट आएगा जिसके अंदर मैं क्या करूंगा, कुछ चैप्टर की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हो सकती है, डेफिनेशन हो सकती है, या वन लाइनर कुछ भी हो सकता है जो चैप्टर से रिलेटेड है और इंपॉर्टेंट है, जिसके बिना चैप्टर अधूरा है, वो चीज होगी।
नंबर तीन पे क्या, प्रैक्टिस शीट, मतलब मैं कुछ क्वेश्चंस दूंगा आपको जो सेम वैसे ही होंगे जैसे मैंने क्लास में करवाए हैं, ठीक है। और इस तीस मिनट में मैं इसे डिस्कस करूंगा। तो ये मेरा क्या हुआ, practice session cum doubt session, ये होगा मेरे पास। प्रैक्टिस सेशन कम क्या होगा मेरे पास, डाउट सेशन। समझ आ गई बात? ये चीज समझिए ध्यान से। और हमने जो पूरे हफ्ते में किया, हमने जो पूरे हफ्ते में किया उसको किस बेसिस पे हम देखेंगे कि हमारी इंप्रूवमेंट कैसे है, वो देखेंगे हम वीकली टेस्ट से। वो कैसे देखेंगे हम, हमारा वीकली टेस्ट जो होगा हमारे पास हर संडे को, हर संडे को कितने बजे होगा, एक बजे। और जिसका सोल्यूशन क्या मिलेगा आपको, वीडियो सोल्यूशन मिलेगा आपको, ध्यान रखिए। नेक्स्ट लेक्चर से ठीक पहले आपको इसका वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। तो ये डिटेल थी इस बढ़िया से बैच की, ठीक है। आपको सारे कोई देखो, मैं अभी एक बात बताऊं, पढ़ तो आप CSAT ना किसी बुक से भी लोगे, कोई बड़ी सारी बुक्स हैं, एक सर्च मारो गूगल पे ना हजार आ जाएंगी, बट हर बुक में, हर बुक में कुछ ना कुछ नया मिलेगा आपको। तो क्या सारे बुकें खंगालोगे? है इतना टाइम आपके पास? We don't have much time, हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम सारी किताबों को छाने। तो एक बैच आइए ना, कुछ खरीदने की जरूरत ना कुछ, एक बार ही आओ, इनरोल हो जाओ, उसके बाद सब भूल जाओ। ये सौ प्लस मार्क्स के लिए पढ़ाया जा रहा है, क्लियर। तो क्वालिफिकेशन की रेस को तो भूल जाओ, बहुत आगे जाओगे उसमें। समझ आ गई बात? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को as well as the video. चले भाई आज के क्वेश्चंस की तरफ, जो है मेरे पास बार चार्ट। <coughs> चलिए जी, और इस, आ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी मिलेगा, क्लियर है, प्लीज अवेल कीजिए। चलिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है आज का, पढ़िए जरा इसको और करिए। The following bar chart shows the composition of GDP of two countries, India and Pakistan. Composition of GDP of two countries. देखो क्या दिया आपको, जीडीपी दी है, ठीक है, दो कंट्रीज की, कि अगर मैं बात करूं टोटल मेरे पास हंड्रेड का काउंट है, कि टोटल मेरे पास हंड्रेड का काउंट है, तो इंडिया के लिए ये एग्रीकल्चर है, कितने परसेंट है, चालीस। पाकिस्तान के लिए भी क्या है भाई, ये चालीस है। <laughs> अच्छा, बीस परसेंट या बीस पार्ट कौन सा है सौ में से मेरे पास सर्विसेज का, ठीक है, ध्यान से समझो। अगर इंडिया के लिए ये पार्ट मैन्युफैक्चरिंग का है दस, तो पाकिस्तान के लिए कितना ही है, बीस लग रहा है मुझे, साठ से लेके अस्सी बिल्कुल। अच्छा जी, अगर एक्सपोर्ट की बात करें, इंडिया का एक्सपोर्ट बीस है तो पाकिस्तान का दस है। मिसलेनियस की बात करें, यहाँ पे भी दस है और यहाँ पे भी क्या है, दस है। क्लियर।
तो these are some important data which is given in the question. देखो क्वेश्चन मुझे कॉम्पोजिशन दी है, ये सौ रुपए भी हो सकता है, सौ करोड़ भी हो सकता है, दस हजार करोड़ हो सकता है, जितना मर्जी हो सकता है, ये दो रुपए भी हो सकता है, बट मुझे डाटा स्पेसिफिक नहीं है। उन्होंने बोला कि अगर कोई वैल्यू सौ है ना, सौ में से ये पार्ट है मेरे पास, <coughs> समझ आया, सौ में से ये पार्ट है मेरे पास, समझ आई बात। चलिए फिर अगर ये पार्ट है तो फिर आगे चलते हैं, देखते हैं किस तरह के प्रश्न दिए मुझे। देखो सबसे पहले क्या है, if the total GDP of Pakistan is ten thousand crore, कि पाकिस्तान का सारा डेटा मिला के मतलब सौ परसेंट, मतलब अगर मैं बोलूं कि पाकिस्तान के लिए सौ परसेंट की वैल्यू कितनी है मेरे पास, दस हजार, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी है मेरे पास, क्या एक परसेंट की वैल्यू सौ है? बिल्कुल। Then GDP accounted for manufacturing is, तो जीडीपी मैन्युफैक्चरिंग के लिए कितनी है, <coughs> कि मैन्युफैक्चरिंग के लिए जीडीपी क्या है। देखो अगर मैं मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं, यहां पे मैन्युफैक्चरिंग कितना दिख रहा है, मैन्युफैक्चरिंग है कौन सा, ये वाला, मतलब ये कितना मेरे पास बीस परसेंट, एक परसेंट की वैल्यू क्या है सौ, बीस परसेंट की वैल्यू क्या होगी मेरे पास दो हजार, दो जीरो और लगा दो इसमें, दो से मल्टीप्लाई करके एक जीरो, क्लियर, क्योंकि दो करोगे दो सौ, तो क्या आंसर आ गया option number C two thousand crore, clear. एक परसेंट की वैल्यू कितनी है सौ, दो की होगी दो सौ, और क्या करोगे दो हजार crore is the right answer, clear. चलिए नोट कीजिए फटाफट, नेक्स्ट पे चलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास, चलो what fraction of India's GDP is accounted for by servicing. देखो सबसे पहली बात, मेरे पास टोटल जीडीपी कितनी दी है, कितनी है मेरे पास हंड्रेड है, टोटल जीडीपी कितनी है हंड्रेड है। सर्विसेज कहां से कहां तक है, देखो इंडिया, ये इंडिया की बात हो रही है पाकिस्तान की बात हो रही है, ये बात कर रहे हैं इंडिया की। <coughs> अगर मैं सर्विसेज की बात करूं कितना है बीस, और ये भी क्या दिया six by thirty three one by five, तो कितना हो गया बीस बटा सौ, कितना हो गया one by five, option number B is the right one, clear. तो वन बाय फाइव बिल्कुल सही आंसर है इसका। चलिए, if the total GDP of India is thirty thousand crore then the GDP accounted by agriculture services and miscellaneous. इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे मेरे को। वो क्या कह रहे हैं, if the total GDP of India is thirty thousand crore, यानी मैं क्या करूंगा, सौ परसेंट की वैल्यू कितनी है मेरे पास थर्टी थाउजेंड करोड़, यानी एक परसेंट की वैल्यू कितनी है <coughs> थ्री हंड्रेड करोड़ है, तीन सौ करोड़ है, ठीक है। मुझे क्या कह रहा है, agriculture service and miscellaneous. Agriculture कितना है, चालीस, ठीक है। सर्विसेज, एग्रीकल्चर है, सर्विसेज, सर्विसेज कितना है, बीस, और लास्ट कितना दिया मुझे, मिसलेनियस, मिसलेनियस कितना है, दस। यानी मुझे क्या करना है, सेवेंटी परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो तीन सौ गुना सत्तर कितना हो, सात इक्कीस, और तीन जीरो लगा दीजिए, twenty one thousand crore is the right answer, option number C. जल्दी से नोट कर लीजिए, let us move down to the next question. ये बहुत इजी है, बट बार ग्राफ हमेशा ऐसा ही रहता है, एक कांस्टेंट सी वैल्यू जो रहती है इसमें बहुत अच्छा रहता है। नोट कीजिए, जल्दी से नेक्स्ट पे चल रहे हैं। <coughs> चलिए जी, which country accounts for higher earning out of services and miscellaneous together? <coughs> बताओ जी आंसर। उसने अर्निंग की बात कही है, मतलब वो किसकी बात कर रहे हैं, मनी। <coughs> अर्निंग बोले तो मनी की बात कर रहा है वो। <coughs> Which country accounts for higher earning out of services and miscellaneous together, यानी सर्विसेज एंड मिसलेनियस में से ज्यादा पैसे कौन कमा रहा है। देखो सपोज करो <coughs> कमा रहा है या अर्निंग जो भी है, अगर मैं इंडिया की बात करूं, देखो अगर मैं इंडिया की बात करूं सर्विसेज एंड मिसलेनियस, देखो सर्विसेज कितनी है <coughs> बीस है और मिसलेनियस कितनी है भाई दस है, तो थर्टी आ गया, ठीक है। अगर मैं इंडिया की बात कर रहा हूं, अगर मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, अगर मैं करूं पाकिस्तान की बात, क्या पाकिस्तान के लिए भी सेम ही है सर्विसेज एंड मिसलेनियस? हाँ जी, ये तो बराबर आ गया, इसका मतलब बोथ स्पेंड इक्वल अमाउंट्स। क्या ये आंसर है? सोच के देखिए, बिल्कुल गलत आंसर है ये आपका। पेपर में यहीं पे धोखा खाओगे, बता रहा हूं मैं अभी भी आपको। क्या धोखा खाओगे? <coughs> एक मेरी बात सुनो प्लीज, गौर फरमाइएगा ध्यान से। मुझे अर्निंग बोला है, ये तो मुझे कॉम्पोजिशन दी है कि अगर सौ रुपए उसमें से चालीस ये, बीस ये, दस ये, बीस ये और दस ये। सपोज करो इंडिया के लिए ये डाटा दिया आपको हंड्रेड करोड़ और पाकिस्तान के लिए दिया दस करोड़।
तब डेफिनेटली इंडिया का डेटा ज्यादा है। सपोज करो पाकिस्तान का दिया यहाँ पे 100 करोड़, इंडिया का दिया 10 करोड़। जब मैं अमाउंट की बात करूँ कि 10 करोड़ में से 40% क्या है सर्विसिंग है, 40% एग्रीकल्चर, 20% सर्विसिंग है, फिर मैन्युफैक्चरिंग, फिर एक्सपोर्ट है, फिर मिसलेनियस है। समझाई बात? तो ये क्वेश्चन ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना आपने। आंसर क्या आएगा? Can not determine. <coughs> Answer क्यों? क्योंकि एक्चुअल डाटा नॉट गिवन, <coughs> कि एक्चुअल डाटा मेरे पास नहीं दिया हुआ, मेरे पास सिर्फ और सिर्फ कॉम्पोजिशन दी है स्टूडेंट्स इसमें। समझ आ गई बात? तो answer is can not determine. Please like share subscribe कर देना इस चैनल को, ठीक है, वीडियो को भी। चलो भाई क्या दिया है? If the total GDP is the same for both the countries <coughs> then what percentage is Pakistan's income through agriculture over India's income through services? बताइए जरा क्या होगा भाई, बताओ इसका आंसर कितना होगा मेरे पास प्लीज। चलिए क्या कह रहा है वो कि अगर दोनों की जीडीपी सेम है, मैंने मान लिया भाई ये भी 100 है मेरे पास और ये भी 100, 100 करोड़ हो 10 करोड़ हो, डजेंट मैटर, अब आपको सेम दिए, ठीक है। वो कह रहा है if the total GDP same for both the countries then what percentage is Pakistan income through agriculture. Agriculture से कितनी है? 40, over India income through services, यानी कितनी ज्यादा है। अगर मैं इंडिया की बात करूँ, इंडिया का वो डाटा 20 है और पाकिस्तान की बात करूँ वो डाटा कितना 40, यानी कितना ज्यादा हुआ 20, किससे? 20 से गुना ऑफ 100%। तो answer is option number A, 100% is the right answer of this question. Clear? चलिए ये थे मेरे पास 5, नहीं नहीं एक और, आज आज दो हैं आपके इस बार ग्राफ के क्वेश्चंस बेसिकली। चलिए अब देखो क्या दिया आपको, दिया किसी स्कूल का रिजल्ट, ये सेकंड बार ग्राफ है मेरे पास। देखो अगर मैं बात करूं ये जो ब्लैक वाले हैं पास हैं, फेल वाले कौन से, बेसिकली मैं बता दूँ ये वाला फेल वाला है, अगर आपको ना भी दिख रहा हो मैं दिखा देता हूँ, ये यहाँ तक फेल है, यहाँ तक फेल है, और ये भी फेल है, और ये भी क्या है फेल। क्लियर? <coughs> ये डाटा पास फेल कर दिया, यानी पास कितने हैं भाई 150, फेल कितने हैं 100, पास कितने हैं 200, फेल कितने हैं 100, पास कितने हैं 300, फेल कितने हैं 50, पास कितने हैं यहाँ पे 250, फेल कितने हैं 100। अच्छा जी पास कितने हैं 300, फेल कितने हैं मेरे पास 100। ठीक है चलो अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दिए, उन क्वेश्चंस को मुझे जल्दी से मार्क करना है आंसर। चलिए भाई क्या दिया पहले question, the difference of number of student pass to those failed is minimum in which years. <coughs> वो कह रहा है कौन से साल में पास फेल का जो अंतर है वो मिनिमम है। देखो यहाँ मैंने सारा लिखा हुआ डेटा, अगर मैं 1992 की बात करूँ ये कितना है मेरे पास, कलर चेंज कर लें भाई, देखो जरा थोड़ा सा। अगर 1992 की मैं बात करूँ ये कितना है मेरे पास, 150 और 100 कितना 50 हुआ। अच्छा अच्छा यहाँ पे कितना हुआ 92 93 में कितना हुआ 100।
अच्छा जी, यहाँ पे कितना हुआ? 250, यहाँ कितना हुआ? 150 और यहाँ कितना हुआ? 200। तो सबसे मिनिमम तो जो 91 और 2 में लग रहा है, देखें ऑप्शन एक बार चेक कर ले। बिल्कुल जी, 91 और 92 is the right answer, option number है। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को as well as the video. चलिए, how many times number of fail student is same. देखो भाई, सबसे बड़ी बात फेल स्टूडेंट ये है, एक तो मां कर लो 1 2 3 4 और 5, ये 5 है। देखो भाई, यहाँ पे 100 है, यहाँ पे भी 100 है, यहाँ पे भी 100 है, यहाँ पे भी 100 है, तो साफ साफ देख रहे हो option number D 4 is the right answer. Clear, note कर लीजिए जल्दी से, नोट कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, लास्ट क्वेश्चन होगा आज की क्लास का शायद। चलिए जी, अंतिम प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। What is an approximately percentage of student fail during 5 years, कि कितने परसेंट बच्चे अप्रोक्सीमेटली फेल हुए। देखो सबसे पहली बात, पहले तो 1992 में टोटल बच्चे कितने हैं, 150 हो गया, ये 100 हो गया, कितने हो गए 250, क्योंकि <coughs> पास फेल आप ना टोटल में से देखोगे, ये कितना हो गया मेरे पास 200 और ये कितना हो गया 100, यानी कितना हो गया 300। नेक्स्ट कितना है 300 और ये कितना 50, तो ये कितना हो गया 350, ये कितना हुआ 250 और ये कितना हुआ 100, यानी ये भी कितना हो गया 350। ठीक है, चेक कर लो एक बार। चलिए लास्ट वाला कितना है 300 हो गया और ये कितना होगा 100, तो ये कितना होगा आपके पास 400। तो टोटल ऐड करो जरा कितना, देखो 400, 700, 1000, 1300, 1500 प्लस पचास, पाँच, दस, पंद्रह, क्या 1650 हुआ? बताइए मुझे, क्या टोटल 1650 बन रहा है? बिल्कुल जी। अब मुझे फेल देखने कितने हैं, तो फेल कितने हैं टोटल, तो मेरे पास कितने आ गए स्टूडेंट्स 1650, टोटल फेल कितने हैं देखो ये कितना होगा 100, 200, 300, 400 और 450। तो मुझे करना क्या, बस 450 डिवाइडेड बाय 1650 गुना ऑफ 100%, तो ये कितना हो गया 33, 2, 3, 11 और 3 150, तो ये कितना हुआ तीन सौ बटे ग्यारह परसेंट। तो कितना हो गया देखो ग्यारह दूनी बाईस, दो सौ बीस, अप्रॉक्सीमेटली सत्ताईस परसेंट के इक्वल आया। <coughs> क्योंकि क्वेश्चन में भी क्या बोला आपको, <coughs> अप्रोक्सीमेटली वर्ड ही यूज किया गया। क्लियर? तो ये थे आज के बेहतरीन क्वेश्चंस जो आने वाले एग्जाम में आपकी पूरी तरीके से हेल्प करेंगे। क्लियर? मैं भी बोलूंगा क्वेश्चनों को इस वे पे मत लेके जाओ कि आसान है मुश्किल है, क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट का यूज हो रहा है, ये बात याद रखना हमेशा।
क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट क्या यूज हो रहा है ये बहुत जरूरी है जानना। मैं आपको एक बात और बता दूं, ध्यान रखिएगा। देखो जब भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, हमेशा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जरूर करो। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं कर रहे ना तो बहुत बड़े मतलब डेप्थ में कमी है कहीं ना कहीं, ध्यान रखना, क्योंकि यहां से आपको चेंज ऑफ पैटर्न का पता चलेगा जो शायद बच्चों को पता नहीं चला। चेंज ऑफ पैटर्न इसका पता चलेगा जो शायद बच्चों को पता चला ही नहीं पहले भाई कैसे करना है। समझ आ गई मेरी बात? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए channel as well as the video. और पूरी प्लेलिस्ट बनी पड़ी है पं-, 15 से 23 के एग्जाम्स की और सॉरी सोल्यूशन की, देखिए उसको। चलिए <laughs> नेक्स्ट है मेरे पास Micro Courses. होपफुली अब तो आपको माइक्रो कोर्स की इंपॉर्टेंस पता चल गई होगी। क्या इंपॉर्टेंस है बताएंगे? अगर आप किसी भी एग्जाम को बहुत अच्छे से क्रैक करना चाहते हैं ना, तो कई बार क्या होता है कुछ एक टॉपिक हमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगते हैं, वो हमें करने हैं। जैसे मैं बात करूँ नंबर सिस्टम, जैसे बात करूँ एलसीएम एचसीएफ, जैसे बात कीजिए परसेंटेज, जैसे मैं बात करूँ डीआई, ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के, जो एक बहुत अच्छा स्कोर लेके आ सकते हैं आपको। मैं भी बताऊंगा, क्वालिफिकेशन के लिए मत भागो, मत भागो भाई क्वालिफिकेशन के लिए, आप जाओ बस और बस स्कोर करने के लिए, क्योंकि अगर आप सिर्फ रेस जीतने के लिए भागोगे ना तो कोई और ही जीत जाएगा, आप देखते रहोगे। समझ आ गई बात? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं आपको बताता हूँ पूरा माइक्रो कोर्स के बारे में और कैसे ये आपकी स्टडी को एडवांस कर सकता है। ये एक बहुत अच्छा मेथड है। चलिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं दिया फुल कोर्स का लिंक, माइक्रो कोर्स का लिंक और आपके व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। क्लियर? चल भाई चूज एग्जाम करेंगे सिविल सर्विसेज सेट। सबसे पहले सारे subscription, video courses, test courses और ये क्या है मेरे पास Micro Courses है, माइक्रोवर्स। सबसे पहले 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डाल के रजिस्ट्रेशन कीजिए, आपका नंबर हमारे पास आएगा तो डेफिनेटली आपकी क्वेरी भी हमारे पास आ जाएगी, आपको क्या दिक्कत है, कहाँ से कैसे। क्लियर? या जो मैंने शुरू में नंबर बताया nine five one triple seven one six five one, उस नंबर पे भी कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की थोड़ी बात कर लीजिए। <coughs> चलिए पूरा बंडल 3562 का है, पूरा बंडल मेरे पास ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साढ़े तीन हजार से थोड़ा सा ज्यादा का है। बट अगर मैं ये नहीं लेना चाहता तो मैं क्या करूंगा, मुझे करना नंबर सिस्टम है तो भाई नंबर सिस्टम करो। कितने का? सिर्फ 324 रुपए का। क्या मिल रहा है उसमें? 10 लेक्चर्स मिल रहे हैं। मैं कहूँगा कि 21 से बढ़ के ये ऑलमोस्ट 25% आ चुका है, समझ रहे हो, आ चुका है जी बिल्कुल। 15 से 20 क्वेश्चन नंबर सिस्टम एलसीएम एचसीएफ से ही आ रहे हैं आपके। क्लियर है? नो वेब नोट्स हैं, 423 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। रीजन क्या है इसका?
एमसीक्यू में आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं, एमसीक्यू में आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी इंक्लूडेड है, तो इसको कीजिए और फायदा उठाइए। इसको आप टेस्ट के तौर पे भी दे सकते हो। वेब नोट्स में क्या है, जो वहां पे रिसोर्सेज था लाइव बैच में, यहाँ पे वेब नोट्स में कि आपके पास सारी चीजें दी होंगी, क्या चीजें कैसी करनी है, ठीक है, शॉर्टकट्स दिए होंगे आपको, इसमें आपको क्वेश्चंस दिए होंगे, आपको पूरा चैप्टर का ब्यौरा दिया हुआ कितना से भाई इस चैप्टर में क्या क्या चीजें दी हुई हैं और क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। क्लियर, कुछ वन लाइनर सारी चीजें मतलब इसके अंदर कंपाइल होगी, कोई चीज छूटी नहीं होगी। क्लियर, इसी तरीके से और सिर्फ तीन सौ चौबीस रुपये दस लेक्चर्स हैं, एक से डेढ़ घंटे का मिनिमम लेक्चर है स्टूडेंट्स आपके पास। नेक्स्ट करो सिंप्लीफिकेशन, आपका क्या है भाई, पंद्रह से बीस परसेंट, पंद्रह से सोलह परसेंट सिंप्लीफिकेशन है, चार लेक्चर से एक वेब नोट से एक सौ सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, और क्या है सिर्फ और सिर्फ एक सौ चौदह रुपए का। क्लियर, जैसे हम अभी परसेंटेज की बात करते हैं, permutation combination, time and distance, average, number series, और हर एक चैप्टर के साथ आपका छह मिनट का, छह मिनट का क्या है आपके पास ट्रायल फ्री दिया होगा। क्लियर, जैसे अभी हम बार चार्ट कर रहे थे, इसी तरह से लाइन चार्ट भी कर रहे हैं। ठीक है, फिफ्टी वन रुपीज़ के एक लेक्चर, एक वेब नोट्स और one thirty eight multiple choice question साथ मिल रहे हैं आपको। जैसे टाइम एंड वर्क, सारे के सारे चैप्टर के साथ आपको क्या दिया गया है, जैसे बार ग्राफ हम कर रहे हैं, सिर्फ फोर्टी एट रुपीज़ का है, एक से दो परसेंट आ रहा, मतलब तकरीबन तकरीबन आता है बार ग्राफ का क्वेश्चन। ठीक है, देखिए एक सौ दो के करीब क्वेश्चन हैं, एक वेब नोट्स है और एक आपके पास लाइव लेक्चर आपने दिया हुआ है। क्लियर, मांग लेक्चर दिया हुआ। इसी तरीके से अगर मैं बात करूं आपके पास आपके Logical reasoning and analytic ability की, पूरा बंडल कितने का, पूरा बंडल छब्बीस सौ इक्यावन रुपए का आपके पास। क्लियर, जैसे पजल टेस्ट हो गया, रैंकिंग एंड ऑर्डरिंग हो गया, स्टेटमेंट कंक्लूजन, डायरेक्शन सेंस हो गया आपका, syllogism, cube and dice, coding and decoding, relation, data sufficiency, alphanumeric series, सारे चैप्टर्स के माइक्रो कोर्स अवेलेबल हैं with six minute of trial. हर एक जहां पे आपको लेक्चर दिख रहा है, आपके साथ वेब नोट्स दिए गए हैं, छह मिनट का ट्रायल है और आपके पास sixty four multiple choice question भी दिए गए हैं, मतलब हर एक में आपको दिया गया मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के साथ। ठीक है, ठीक है जी, इसी तरीके से पूरी रीजनिंग आपकी कवर है। नेक्स्ट आपके पास है last but not the least English. English का चार सौ बारह रुपए का पूरा बंडल है, जिसके अंदर आपको पता है इंग्लिश में आपको सिर्फ कॉम्प्रिहेंशन नहीं आता, सिर्फ बोला गलत बोला, because comprehension भी काफी कुछ करने को होता है, इसीलिए सारा का सारा कॉम्प्रिहेंशन अगर छह लेक्चर में कवर करेंगे वो भी सिर्फ थ्री फोर्टी एट रुपीज में, एक वेब नोट्स और nine fifty, nine sixty five multiple choice question हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। क्लियर, मैं आपको एक ही बात बोलूंगा, अगर आप वो करेंगे ना, क्या नाम है अपना रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, तो वर्ड बिल्डिंग कर लो। कई बार क्या होता है जब आप पैराग्राफ पढ़ते हो ना, कुछ टिपिकल वर्ड्स आ जाते हैं, वही आपके एंटोनिम सिनोनिम टाइप के। क्लियर, इसीलिए यहाँ पे क्या course cover frequently asked question और antonym and synonym in various exams, तो पैंसठ रुपए का सिर्फ ऑलमोस्ट टू हंड्रेड के अराउंड क्वेश्चन दिए गए। क्लियर, इन द एंड मैं वो सितारे दिखाऊंगा जो भैया जगमगा रहे हैं, हर लेक्चर में दिखाता हूँ, क्योंकि इन्होंने कुछ अचीव किया हमारे पास, आके भरोसा दिखाया। जैसे मैं बात करूंगा स्पर्श की इक्यावन रैंक, ठीक है, हालिया में जो बाईस तेईस का आपका रिजल्ट आया है। नेक्स्ट बात करूंगा अर्नव की, फिर मैं बात करूँगा जतिनी, फिर दिव्या, इन सबने एक रैंक लेके प्रिपरेशन की है। क्लियर? और मैं नहीं कह रहा ये बात, ये इन्होंने खुद लिखी हुई है, तो भाई अधिकारी की लिखी बात झूठ नहीं हो सकती। सो प्लीज ज्वाइन कीजिए, इनके वर्ड्स को पढ़िए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और सारे के सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। Thank you.
abhimanu IAS.